दोस्तों, आप सब जानते ही हैं कि मैं बाला भाई साहब का कितना बड़ा फ़ैन हूँ। <clears throat> इससे पहले भी मैं बाला भाई साहब की बहुत तारीफ़ कर चुका हूँ। वो अखंडा में बोल लीजिए या फिर आप वीरा सिम्हा रेड्डी में बोल लीजिए, दोनों ही वीडियो हमारे चैनल में बहुत ही फेमस और बहुत ही पॉपुलर हुआ था और बहुत ही व्यूज़ मिला था। तो आज मैं हमारे बाला यूनिवर्स की तीसरा पार्ट मतलब Bhagavanth Kesari के रिव्यू करने वाला हूँ। जी हाँ, ये एक बाला यूनिवर्स का अंडर है। बाला यूनिवर्स एक ऐसा यूनिवर्स है जहाँ पे आप एक लोग को मारो तो 20-30 गिर जाता है। अब एक डायलॉग बोलो तो वो डायलॉग मतलब आयरन मैन से भी टोनी स्टार्क का जो मतलब जो एकदम ट्रेडमार्क डायलॉग था I am iron man, उससे भी ज़्यादा फेमस हो जाता है। तो बहुत सारे ऐसे डायलॉग्स है बालाया का जो कि वो 20-30 साल से लगातार मारते हुए आ रहा है। उस डायलॉग का कोई कंपटीशन भी नहीं होता है और वो डायलॉग जब वो एक बार डिलीवर कर देता है तो वो इतना फेमस हो जाता है, एकदम बड़े-बड़े आर्टिस्ट से लेके बड़े-बड़े सेलिब्रिटी तक सब उस डायलॉग बोलते हैं। जैसे उसका एक फेमस डायलॉग था, don't trouble the trouble, if you trouble the trouble, trouble trouble you, I am not the trouble, I am the truth. तो ऐसे ही बहुत सारे डायलॉग Bhagavanth Kesari में भी आपको देखने को मिलेंगे। लेकिन यहाँ पे हम जो है बालाया को हमेशा देखते थे कि उसके ऑपोजिट जो उसका को एक्ट्रेस होता है या फिर हीरोइन होता था, वो उसका जो है मतलब अगर बालाया का एज हमारा 70 होता तो उसका एज 20 होता, तो इतना ही सिर्फ 50 साल का डिफरेंस रहता। लेकिन यहाँ पे बालाया ने जो है वो हीरो हीरोइन रोल छोड़ के एक मतलब ग्रैंडफादर का रोल निभाया है, जो कि उसको एकदम सूट नहीं करता, क्योंकि आपका 70 साल उम्र है, बस 70 साल ही आपको उम्र है। अब उस उम्र में आप हीरो का रोल जो है वो छोड़ के अगर ग्रैंडफादर का रोल करोगे तो आपको कैसा लगेगा। तो वही मतलब बहुत ही ऑड लग रहा था मुझे। लेकिन ट्रोल को एकदम रोस्ट को एकदम साइड में रखते हैं। तो इस मूवी में बालाया ने कोशिश की है, जी हाँ, इस मूवी में बालाया ने काफ़ी कोशिश किया है ठीक ठाक एक्टिंग करने की या फिर ठीक ठाक स्टोरी चुनने की, और कुछ हद तक सक्सेस भी हुआ है। और बालाया का जो एकदम जो सेपरेटेड ऑडियंस है, जो सिर्फ बाला यूनिवर्स का ही फिल्म देखता है, उसके लिए शायद ये फिल्म उतना अच्छा साबित ना हो, क्योंकि ये फिल्म एक सच में एक अच्छी फिल्म है, मैं ये बोल सकता हूँ। अच्छा नहीं है लेकिन फिर भी चलो ठीक ठाक एक फिल्म है, Sreeleela है। और इसमें जो मैसेज दिया गया है गुड टच बैड टच का या फिर बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ, इन सब का जो मैसेज दिया गया है वो मुझे काफ़ी अच्छा लगा। और क्लाइमैक्स में जो है एक अच्छा एक कोशिश किया गया है, एक नया ट्राई किया गया है जो कि हमको बालाया की मूवी में देखने नहीं मिलता, वो मुझे अच्छा लगा। बाकी बाला की मूवी में जैसे होता है over the top action, over the top चीज़ें, over the top dialogue, over the top expression, वो तो सब है ही इस मूवी में, कूट कूट के बड़ा है। और इस मूवी का और एक चीज़ मुझे अच्छा लगा, सिनेमाटोग्राफी बोल लीजिए, कुछ कुछ जगह कलर ग्रेडिंग बोल लीजिए, वो सब मुझे अच्छा लगा। टेक्निकलिटीज़ में ये मूवी थोड़ा अच्छा है, वीरा सिम्हा रेड्डी से मुझे थोड़ा अच्छा लगा। अखंडा तो एकदम अनबियरेबल था, लेकिन ये फिल्म थोड़ा अच्छा है। कहानी जो मैंने बोला वही कहानी है, और ट्विस्ट एंड टर्न जैसा होता है बाला की मूवी में, मतलब कोई सर पर नहीं होता है फिर भी ट्विस्ट आ जाता है, ट्विस्ट का कोई लॉजिक नहीं होता है फिर भी ट्विस्ट देख कर आपको मज़ा आता है। तो वही सब ट्विस्ट एंड टर्न से नया कुछ नहीं है।
बाला का डायलॉग डिलीवरी काफ़ी अच्छा है, जैसे वो मतलब बीस तीस साल से लगातार मारते हुए आ रहा है, तो वो सब है जो हम देख चुके हैं पहले, वही है। Sreeleela का एक्टिंग उतना कुछ खास नहीं है, लेकिन फिर भी चलो हो जाता है। लेकिन मैं वही बोलना चाहूँगा कि मैं एक बार तारीफ़ बाला का ज़रूर करूँगा कि वो जो है अपना टेम्पलेट को छोड़ के इस टाइप का मूवी चुना है, वो इसके लिए अच्छा है। और ये मूवी बॉक्स ऑफिस पे एक हिट भी था। इसके लिए मैं तेलुगु ऑडियंस को भी बोलना चाहूँगा कि वो वीरा सिम्हा रेड्डी के जैसा, अखंडा के जैसा फिल्म अगर हिट कराते हैं तो Bhagavanth Kesari के जैसा भी फिल्म हिट कराते हैं सेम हीरो का। तो ये चीज़ मुझे तेलुगु ऑडियंस का बहुत अच्छा लगता है कि वर्ड ऑफ माउथ अगर पॉजिटिव हो तो वो मूवी देखने जाते हैं इररिस्पेक्टिव ऑफ हीरो। ये चीज़ मुझे काफ़ी अच्छा लगता है। ओवरऑल मैं यही बोलना चाहूँगा, काफ़ी ठीक ठाक अच्छा खासा एक टाइम पास फिल्म में आप देख सकते हैं पूरा फैमिली के साथ। म्यूज़िक ठीक ठाक है, बीजीएम ठीक ठाक है, उतना कुछ खास नहीं कि आपका जो है मतलब एकदम माइंड ब्लो कर दे, ऐसा कुछ नहीं है, लेकिन ठीक ठाक है, सब कुछ डिसेंट है इस मूवी का। और ओवरऑल प्रोडक्ट बोले तो मैं फाइव में से टू पॉइंट फाइव रेटिंग दूंगा, जो कि बाला के एक मूवी के लिए टू पॉइंट फाइव रेटिंग मिलना मतलब मेरे लिए, मेरे पर्सपेक्टिव से बहुत बड़ी एक बात है। और ये मूवी ने वो करके दिखाया है फाइव में से टू पॉइंट फाइव एक बाला मूवी के लिए, मतलब आउटस्टैंडिंग। और मैं यहाँ पे किसी को नीचा नहीं दिखाना चाहता क्योंकि सबका एक अलग अलग ऑडियंस होता है। बाला का एक अलग ऑडियंस है, प्रभास का एक अलग ऑडियंस है, मतलब हमारे बॉलीवुड में भी सबका एक अलग अलग ऑडियंस है, भोजपुरी इंडस्ट्री में का भी है, तमिल का भी है, तो सब इंडस्ट्री का अलग अलग ऑडियंस है और सब एक्टर का अलग अलग ऑडियंस है। तो वो ऑडियंस का, वो एक्टर का जो ऑडियंस है वो सब लोग जाके देखते हैं, इसलिए वो एक्टर आज यहाँ पे है। तो किसी भी ऑडियंस का एकदम बुराई नहीं करना चाहिए, किसी भी ऑडियंस को नीचा नहीं दिखाना चाहिए। सब ऑडियंस अच्छा है, सब अपने मतलब, मतलब हार्ड अर्न मनी से मूवी का टिकट खरीद के देखते हैं, तो सब ऑडियंस अच्छा है, सब ऑडियंस को सैल्यूट है। लेकिन मैं कहना चाहता हूँ कि टिपिकल जो है मांस मसाला वो फिल्म ना करके अगर बालैया ये Bhagavanth Kesari टाइप का ही फिल्म लगातार करते जाए तो मुझे लगता है वो ऑडियंस और भी अच्छा फिल्म क्या होता है वो देखने को उसको मिलेगा। तो ये था मेरा सजेशन। अब बालैया क्या करेंगे हम तो सब जानते ही हैं। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर, मिलते हैं गुड बाय।